दोस्तों इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि रक्षाबंधन का पोस्टर आप Photoshop में बहुत ही आसानी से कैसे बना सकते हैं। मैं आपको दिखा रहा हूं कुछ इसी टाइप का आपको रक्षाबंधन का पोस्टर बनाने के लिए सिखाऊंगा, वो भी बहुत ही आसानी से और बहुत ही कम समय में। आप चाहो तो इस डिज़ाइन को देखकर मोबाइल में भी बना सकते हो या फिर आप अपने कंप्यूटर के Photoshop में भी बना सकते हो। तो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है रितेश और Ritesh BNK यूट्यूब चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों यहाँ पर फोल्डर्स में देख सकते हैं कि यहाँ पे हमारे सामने एक बैकग्राउंड है, कुछ यहाँ पे राकेश के पीएनजीस है और कुछ स्लोगन है और यहाँ पे फोटोज भी यहाँ पे देख रहे होंगे। इन सभी को मिलाकर बहुत ही आसानी से हम अपने Photoshop में कैसे रक्षाबंधन का पोस्टर क्रिएट कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले क्या करना है कि अपना बेसिक Photoshop को ओपन कर लेना है, जो भी आपके कंप्यूटर में Photoshop चल सकता है। मेरे पास Photoshop 7 है, मैं इसी को ओपन कर लिया हूँ। उसके बाद सिंपली आपको यहाँ पे विंडो मेनू में जाना है और इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पर आपको लेयर का एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक कर देना है। जैसे ही क्लिक करेंगे साइड में आप यहाँ पर देखेंगे कि लेयर का ऑप्शन यहाँ पे इनेबल हो चुका है, यानी लेयर पैनल हमारा खुल चुका है। उसके बाद दोस्तों सबसे पहले आपको साइज क्रिएट करना है। साइज यानी कि किस साइज में आप रक्षाबंधन का पोस्टर बनाना चाहते हैं। तो मैं यहाँ पर क्या करता हूँ, फाइल मेनू पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पर न्यू का एक ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर सिंपली मैं क्लिक करता हूँ। क्लिक करने के बाद यहाँ पर ये जो न्यू का डायलॉग बॉक्स है, यहाँ पर मैं एक न्यू साइज ले लेता हूँ। सिंपली मैं क्या करता हूँ, कस्टम पे क्लिक करता हूँ और विड्थ और हाइट में यहाँ पर मुझे साइज लेना है। साइज मुझे इंच में लेना है, तो इंच में लेने के लिए पिक्सल से इसको बदलकर इंच में इसको इस प्रकार से सेलेक्ट कर लेंगे दोस्तों। तो यहाँ पर विड्थ में जो है 4.3 ले लेना है और हाइट में यहाँ पे 6 इंच ले लेना है। रेजुलेशन यहाँ से मैं 300 का ले लेता हूँ और मोड यहाँ पे आरजीबी रखूँगा और वाइट कंटेंट्स रखूँगा और सिंपली ओके वाले बटन में क्लिक करूँगा। यहाँ पर हमारा ये साइज आ चुका है दोस्तों और इसको इस प्रकार से बड़ा कर लेना है। और उसके बाद सबसे पहले मुझे क्या करना है, यहाँ पर बैकग्राउंड को डालना है। बैकग्राउंड डालने के लिए उस फोल्डर में चले जाऊंगा मैं और यहाँ पर ये जो बैकग्राउंड है इस बैकग्राउंड को सीधा अपने यहाँ पे Photoshop में ओपन कर लूँगा और यहाँ पर ये जो बैकग्राउंड है इसको ड्रैग करके यहाँ पे इसके ऊपर ले आऊँगा, ठीक है। और उसके बाद यहाँ से ये जो बैकग्राउंड है इसको क्लोज कर दूंगा। क्लोज करने के बाद दोस्तों यहाँ पर कंट्रोल टी प्रेस करेंगे अपने कीबोर्ड में और उसके बाद सिंपल इसको यहाँ से इसको कोने से सजा करके इसको इस प्रकार से ऊपर खींच लेंगे और थोड़ा सा इसको नीचे भी कर लेंगे हम। और यहाँ पर देखेंगे कि अभी आपका जो बैकग्राउंड है वो लग चुका है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पे फोल्डर्स में जाके देखेंगे तो यहाँ पर आपको एक पीएनजी मिलता है, इसमें स्लोगन और ये सब चीज़ें आपको पहले से डिजाइन मिलेगा। तो इसको क्या करना है, इसको ड्रैग करके Photoshop में इसे भी मैं ओपन कर लेता हूँ। और ओपन करने के बाद क्या करूँगा, यहाँ पर मैं इसको कॉपी करूँगा। कॉपी कितना करूँगा मैं, इसको यहाँ से देखिए टूल्स बार में यहाँ पे ये सिलेक्शन टूल ले लूँगा और सिलेक्शन टूल लेने के बाद जो है कि इसको मैं यहाँ से ले करके इसको कुछ यहाँ तक इसको मैं सेलेक्ट कर लूँगा। देखिए और सेलेक्ट करने के बाद कंट्रोल सी प्रेस करना है और इसको मिनिमाइज कर देना है। और इस बैकग्राउंड में आके यहाँ पे कंट्रोल बी प्रेस करना है। कंट्रोल बी प्रेस करने के बाद मूव टूल को सेलेक्ट करके कंट्रोल टी प्रेस करना है और कुछ इस प्रकार से इसे यहाँ से इसको बड़ा कर लेना है। जैसे कि आप यहाँ पर देख भी सकते हैं, मैं इसको बड़ा कर रहा हूँ और बड़ा करके कुछ इतना मैं इसको बड़ा कर लिया। और ऊपर में यहाँ पर मैं एक फ़ोटो लगाऊंगा। अब जैसे कि हमारे पास यहाँ पे एक और फ़ोटो है, इसको भी ओपन कर लूँगा मैं। जैसे ड्रैग करूँगा अपने Photoshop में और यहाँ पे ओपन कर लूँगा और इसको ड्रैग करके इसी बैकग्राउंड के ऊपर रखूँगा और इसको बड़ा करके देखूँगा। यहाँ पे देखिए ये आ चुका है। तो उसके बाद इसको कंट्रोल टी प्रेस करना है कुछ इस प्रकार से देखिए, और इसको ऊपर में यहाँ पे मैं लगा लूँगा। ठीक है, बस इतना लगाने के बाद दोस्तों यहाँ पे देख सकते हैं कि यहाँ पर हमारा इमेज भी आ चुका है, जो कि बहुत ही आसानी से सब काम हो रहा है। ठीक है, अगर आपको ये दोनों ये सब चीज़ें चाहिए मटेरियल तो आपको मिल जाएगा। वीडियो को शुरू से लास्ट तक देखिए, मैं आपको बताऊंगा वीडियो में कि कैसे आप इसको डाउनलोड कर पाएंगे। उसके बाद दोस्तों क्या करना है, यहाँ पर आपको एक फ़ोटो भी लगाना है। ठीक है, तो फ़ोटो अगर आपके पास अपना फ़ोटो है तो अपना फ़ोटो दे सकते हो। मैं यहाँ पर एक अपना फ़ोटो भी लगा रहा हूँ, तो Photoshop में इसको भी ओपन कर लूँगा और इसको साइड करके इसको ड्रैग करके यहाँ पर ओपन कर लूँगा मैं। फ़ोटो देखिए हमारा यहाँ पे ओपन हो चुका है। कंट्रोल टी प्रेस करेंगे और कुछ इस प्रकार से इसको शिफ्ट की मदद से इसको यहाँ पे छोटा कर लेना है दोस्तों, और बस इसको यहाँ पर इतना लगा देना है। ठीक है, और लगाने के बाद अभी हमारा यहाँ पे ये फ़ोटो लग चुका है दोस्तों। और यहाँ पर इसके यहाँ पे शेप देना है मुझे। शेप देने के लिए क्या करना है, सबसे पहले आपको यहाँ पे लेयर पैनल में जाके यहाँ पर एक न्यू लेयर ले लेना है। जैसे कि यहाँ पे न्यू लेयर का ऑप्शन इसके ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर एक न्यू लेयर बन के तैयार हो चुका है। उसके बाद आपको टूल्स बार में चले जाना है और टूल्स बार में जाके यहाँ पे पेन टूल को सेलेक्ट करना है और ऊपर पे क्लिक करेंगे। यहाँ पर इस वाले ऑप्शन में आपको पाथ में क्लिक करना है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर जो ऑप्शन आपको मिल रहा है, देखिए यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल रहा है रबर बैंड का, इसके ऊपर आपको टिक कर लेना है यहाँ पर ऑप्शन में क्लिक करके। और उसके बाद आपको यहाँ पर साइड में क्लिक करना है और एक बार यहाँ पे सेंटर में क्लिक करना है दोस्तों, और एक बार क्लिक करके इस प्रकार से इसे घुमा लेंगे। ठीक है, इतना। और सिंपल इसको इस बार छोड़ने के बाद यहाँ पर आएंगे, ठीक है, और इतना ऊपर क्लिक करके और नीचे यहाँ पर क्लिक कर लेंगे। देखिए ये बहुत ही आसानी से क्रिएट हो गया। और ये जब पाथ बन जाएगा तो अपने कीबोर्ड में कंट्रोल प्लस इंटर बटन को दबाएंगे, सिलेक्शन बन जाएगा। और उसके बाद क्या करना है, आपको कंट्रोल के साथ डिलीट बटन को प्रेस कर देना है। जैसे ही प्रेस करेंगे यहाँ पे व्हाइट कलर आपका फिल हो जाएगा। और उसके बाद यहाँ पे लेयर पैनल में आप देखेंगे कि यहाँ पर ये लेयर में एक कॉपी हो चुका है और यहाँ पर ये जो फोटो वाला लेयर है इसको ऊपर कर लेंगे, इसके ऊपर। ठीक है, तो अब यहाँ पर देखेंगे कि ये जो आपका फोटो है ये ऊपर आ चुका है। उसके बाद क्या करना है कि ये जो शेप है इसका एक कॉपी बनाएंगे, तो इसको इस लेयर के ऊपर सेलेक्ट करके कंट्रोल जे प्रेस करना है, यहाँ पर ये कॉपी बन जाएगा। कॉपी बनने के बाद दोस्तों यहाँ पर ये जो कॉपी वाला लेयर हुआ हमारा शेप का, इसके ऊपर आपको क्लिक रखना है। और उसके बाद सिंपली आपको क्या करना है, आ, लेयर मेनू पे जाएंगे और उसके बाद लेयर स्टाइल और उसके बाद यहाँ पे ग्रेडियंट ओवरले पे क्लिक कर देना है।
क्लिक करने के बाद दोस्तों सिंपली यहाँ पर ग्रेडियंट ओवरले का ऑप्शन खुल चुका है। उसके बाद ग्रेडियंट वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे और उसके बाद यहाँ पे ये जो ब्लैक कलर है इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद यहाँ पर जो आपको कलर मिल रहा है ब्लैक का, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है और यहाँ पर आपको पर्पल कलर को सेलेक्ट कर लेना है। ठीक है, जैसे कि देख सकते हो पर्पल कलर हमारा सेलेक्ट हो चुका है। और सेलेक्ट होने के बाद उसके बाद यहाँ पे ओके पे क्लिक करेंगे और उसके बाद व्हाइट कलर वाले ऑप्शन में क्लिक करना है और व्हाइट कलर वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे तो ऊपर में यहाँ पे व्हाइट कलर का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर आपको क्लिक करना है। और उसके बाद पर्पल को थोड़ा सा डार्क कलर को आपको सेलेक्ट करना है ब्लैक टाइप का, और सिंपल यहाँ से ओके वाले बटन में क्लिक कर देना है। ओके वाले बटन में क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक बार और ओके वाले बटन में क्लिक करेंगे और यहाँ भी ओके वाले बटन में क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद अपने टूल्स बार में दोस्तों आपको यहाँ पे मूव टूल को सिलेक्ट कर लेना है और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर ये जो व्हाइट कलर वाला है इसको इस प्रकार से नीचे ड्रैग कर लेना है कुछ इस प्रकार से। और ड्रैग करने के बाद दोस्तों क्या करना है, यहाँ पर ये जो व्हाइट कलर है, व्हाइट वाला जो शेप है, जैसे कि मैं आपको दिखा रहा हूँ यहाँ पे नीचे वाला शेप, इसके ऊपर क्लिक करना है और स्ट्रोक इसमें डालना है। स्ट्रोक डालने के लिए यहाँ पे लेयर में जाइए और लेयर स्टाइल में जाइए और स्ट्रोक में क्लिक कर दीजिए। और क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आप देखेंगे कि यहाँ पे स्ट्रोक यहाँ पे रेड कलर का लग रहा है, लेकिन मैं इसके अंदर ब्लैक कलर का स्ट्रोक दूंगा और सीधा ओके यहाँ पे करूँगा और यहाँ पर मैं स्ट्रोक का नंबर जो है फाइव दूंगा और ओके। ठीक है, तो यहाँ पर स्ट्रोक भी हमारा लग चुका है दोस्तों। ठीक है, अभी मैं इसको जूम करके आपको दिखाऊं तो देखिए यहाँ पे स्ट्रोक हमारा लग चुका है। तो बस इतना मैंने लगा लिया। और यहाँ पर एक राखी का मैं यहाँ पे लोगो डालूंगा। तो यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पर राखी का हमारे पास पीएनजी है। इस पीएनजी को सीधा यहाँ पे ओपन कर लूंगा अपने Photoshop में। और ओपन करने के बाद देखिए यहाँ पर ये राखी का लोगो है, इसको ड्रैग करके यहाँ पर लाऊंगा, या फिर आप कंट्रोल ए कंट्रोल सी कीजिए और इस बैकग्राउंड के ऊपर कंट्रोल बी कर दीजिए। तो देखिए कि यहाँ पर ये फोटो आ चुका है। यहाँ पर हमारा इसको ड्रैग कर लिए मूव टूल की मदद से। और यहाँ पर ये जो आपका वाइट बैकग्राउंड है इसको डिलीट करने के लिए, इसको सेलेक्ट करने के लिए क्या करना पड़ेगा, आप यहाँ पे टूल्स बार में जाएंगे, या तो आप यहाँ पे इस टूल्स को मैजिक वॉन्ड टूल को सेलेक्ट कर लीजिए, या फिर आप सीधा सेलेक्ट मेनू पे क्लिक कीजिए, कलर रेंज, और कलर रेंज खोलने के बाद इसको हंड्रेड परसेंट कर देंगे, ओके, और डिलीट बटन को प्रेस कर लेंगे अपने कीबोर्ड में। और यहाँ पर देखिए ये राखी का पीएनजी आपका आ चुका है। और राखी का पीएनजी आने के बाद आपको मूव टूल को सेलेक्ट कर लेना है और कंट्रोल टी प्रेस करना है और कुछ इस प्रकार से इसको यहाँ पे खींच के बड़ा कर लेना है, जैसे कि आप यहाँ पर देख सकते हैं। और बड़ा करने के बाद क्या करेंगे, ये जो इमेज है इस इमेज के पीछे इस राखी को ले जाना है। ठीक है, इस प्रकार से ये आ जाएंगे। और उसके बाद कंट्रोल टी कर लीजिए और अब आपको जितना छोटा बड़ा करना है इसको छोटा बड़ा कर लीजिए इस राखी को। और यहाँ पर आपको हार्दिक शुभकामनाएं लिखना पड़ता है, तो वो आपको लिखना पड़ेगा। तो मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, टेक्स्ट टूल को सेलेक्ट कर रहा हूँ और उसके बाद यहाँ से मैं यहाँ पे हिंदी फॉन्ट सेलेक्ट कर रहा हूँ और यहाँ पर मैं लिख लेता हूँ रक्षाबंधन। रक्षाबंधन लिख चुका हूँ दोस्तों। और इस टेक्स्ट को सीधा यहाँ पे मैं बड़ा करने वाला हूँ, इसको इस प्रकार से बड़ा कर लिया हमने, ठीक है। और उसके बाद यहाँ पर मैं एक शेप लूँगा और यहाँ पे शेप टूल को सेलेक्ट करने के बाद ऊपर पे क्लिक करेंगे, यहाँ पे शेप का ऑप्शन आएगा। और उसके बाद आपको सिंपली यहाँ पर इसको इस प्रकार से ड्रैग कर लेना है। और ड्रैग करने के बाद यहाँ पर देखेंगे कि यहाँ पे शेप बन चुका है आपका। और उसके बाद इसके अंदर अगर आप कलर डालना चाहते हो तो मूव टूल को सेलेक्ट कर लीजिए टूल्स बार में और इसके अंदर आपको कलर फिल करना है। तो कलर फिल करने के लिए सिंपली आपको लेयर में जाना होगा, लेयर स्टाइल और ग्रेडियंट ओवरले पे क्लिक कीजिए और यहाँ पे कलर पे क्लिक करके आपको जैसा कलर चाहिए वैसा कलर आपको यहाँ से सेलेक्ट कर लेना है। फिलहाल मैं अभी यहाँ पे थोड़ा स्काई वाला कलर, ब्लू कलर को सिलेक्ट करके ओके पे क्लिक करता हूँ और इसके अंदर में लिखता हूँ मैं की रक्षाबंधन की लिखना पड़ेगा। और उसके बाद कंट्रोल टी प्रेस करेंगे और इस टेक्स्ट को इसके यहाँ पे सेंटर में लगा दूंगा। तो अब यहाँ पर देखिए कुछ इस प्रकार से देखने में लग रहा है। तो कुछ इस तरीके से काफ़ी आसानी से हमारा यहाँ पे देख सकते हो कि रक्षाबंधन का पोस्टर बन चुका है दोस्तों। दोस्तों अगर आप इसको सेव करना चाहते हो तो सेव करने के लिए सिंपली आपको क्या करना है, यहाँ पे फाइल मेनू में क्लिक करना है, सेव एज वाले ऑप्शन में क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पे पोस्टर को यहाँ पे सेव करना है। तो यहाँ पे पोस्टर का नाम दे देता हूँ मैं यहाँ पे Raksha Bandhan poster. और उसके बाद यहाँ पे फॉर्मेट अगर आप जेपीजी में सेव करना चाहते हो, मोबाइल वगैरह में शेयर करना चाहते हो तो जेपीजी सेलेक्ट कीजिए। मैं यहाँ पे पीएचडी को सेलेक्ट करके और सेव वाले बटन में क्लिक करता हूँ। ये पोस्टर सेव हो चुका है दोस्तों। चलिए मैं आपको दिखाता हूँ ले आकर के। देखिए यहाँ पर हमारा ये पोस्टर सेव हो चुका है। यहाँ पे दो अलग अलग पोस्टर आपको देखने को मिलेगा। तो यहाँ पर हमारा दोनों पोस्टर, यहाँ पे ये पहले वाला पोस्टर था और ये बाद वाला, तो दोनों पोस्टर हमारा सेव हो चुका है। दोस्तों I hope कि आप बहुत ही आसानी से कुछ इस टाइप का पोस्टर बनाने के लिए सीख चुके होंगे, जो कि आप काफ़ी आसानी से अपने Photoshop में बना सकते हो। लेकिन दोस्तों ये सब जो पीएनजीज वगैरह है, अगर आप इसको डाउनलोड करना चाहते हो तो आप हमारा Telegram में ज्वाइन होके वहां पर Telegram ग्रुप से आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। Telegram ग्रुप का लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां पर लिंक पर ज्वाइन कीजिए और वहां से आप इसको डाउनलोड कीजिए। दोस्तों फिलहाल के लिए बस इतना ही। मैं मिलता हूं एक और कमाल के नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।